नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से simple blouse cutting and stitching. ये ब्लाउज की जो चेस्ट है वो तैंतीस इंच की है और इसकी जो लंबाई है वो बारह इंच है। इसकी जो कमर है वो छब्बीस इंच की है। तो सबसे पहले हम एक कपड़े को देखेंगे। देखिए ये कपड़ा है वो बॉर्डर वाला कपड़ा है। देखिए यहाँ पे बॉर्डर बना हुआ है इस तरीके से। तो एक बॉर्डर हम यहाँ पे बाजू पे लेंगे और एक आएगा हमारा पीछे की साइड। सबसे पहले हम कपड़े को डबल करके रखेंगे। अब डबल करने के बाद अब हमारी जो लंबाई है वो लेंगे। अब जैसे ही यहाँ पे बॉर्डर है ना, तो यहाँ पे हमें अंदर वाली पट्टी लगानी है, क्योंकि इसको तो हम अंदर की साइड नहीं दबा सकते। तो यहाँ पे देखिए जैसे हमारी जो पीछे की लंबाई है वो बारह इंच की है, तो हम यहाँ पे लेंगे कपड़े की लंबाई तेरह इंच। और इसके जो शोल्डर लेंगे वो लेंगे हम पाँच इंच के, क्योंकि इसका गला हम डीप बनाएंगे। अब इसकी जो चेस्ट है वो तैंतीस इंच है, तो साढ़े आठ इंच पे हमारा फिटिंग का निशान आएगा। डेढ़ इंच आएगा हमारा यहाँ पे सिलाई के लिए। और यहाँ पे साढ़े पाँच इंच लेंगे हम आरोमल, आधा इंच की दूरी यहाँ पे गोलाई। अब पीछे का जो गले की जो चौड़ाई है वो दो इंच की लेंगे। गले की लंबाई आठ इंच। और यहाँ पे देखिए हमें ऐसे गोलाई में Cutting करनी है। पीछे की जो प्लेट है वो देखिए हम यहाँ पे शोल्डर के हिसाब से इस तरीके से निशान बनाएंगे। तो पीछे की जो लंबाई रहेगी शोल्डर की वो रहेगी हमारी चार इंच। ये हो गया हमारा पीछे का। इसको रखेंगे हम आगे की साइड इस तरीके से। अब यहाँ पे हमें दो इंच लेना है आगे का पल्लर। अब देखिए पीछे के पल्लर को हटा देंगे और यहाँ पे लेंगे हम गले की चौड़ाई दो इंच, गले की लंबाई लेंगे छः इंच, चौकुटा निशान, उसके बाद गोलाई आधा इंच यहाँ पे Cutting करेंगे आरोमल की। इसकी जो लंबाई लेंगे, अब हम यहाँ पे तीरे का निशान लगाएंगे बारह इंच पे।
एक इंच ऊपर की साइड। अब आप कहेंगे कि इसकी जो पीछे की लंबाई है वो बारह इंच है, तो आप तीरे का निशान बारह इंच पे क्यों लगा रहे हैं? तो देखिए यहाँ पे जब हम इसमें प्लेट डालेंगे तो यहाँ पे ग्यारह इंच का या साढ़े दस इंच का तीरा हो जाएगा। प्लेट डालने के बाद साढ़े दस इंच का हो जाएगा और फिर यहाँ पे हमारा तीरा भी आ जाएगा। तो Stitching में आपको बताऊंगी किस तरीके से हमें इसको तैयार करना है। ये हमारा तीरा हो गया। अब हमें यहाँ पे टक्स का निशान लगाना है, तो टक्स का निशान लगाएंगे हम यहाँ पे साढ़े नौ इंच पे। अब जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे तो साढ़े आठ इंच हमारा यहाँ पे फिटिंग का कपड़ा है। साढ़े आठ इंच का आधा करेंगे तो हम आठ इंच आठ इंच मान के चलिए तो चार इंच पे ये नीचे की प्लेट आ जाएगी हमारी। दो इंच की दूरी रखेंगे हम यहाँ पे, दो इंच की दूरी यहाँ पे और एक निशान यहाँ पे। इसके बाद लगा लेंगे कैंची का कट। इस तरीके से हमारा तीरा आ जाएगा। एक इंच यहाँ पे हम इसको भी कट कर लेंगे तीरे को, क्योंकि इसमें प्लेट डालेंगे। अब हमें बाजू की Cutting करनी है। अब देखिए यहाँ पे कपड़े की जो चौड़ाई है वो अठारह इंच है, तो हमें ज़्यादा चौड़ाई नहीं लेनी है, हमें यहाँ पे सत्रह इंच की चौड़ाई लेनी है। हमारी जो आर्मल है वो साढ़े पाँच इंच की है। अब देखिए यहाँ पे हम कपड़े को इस तरीके से करेंगे डबल। अब हमें अपनी बाजू की लंबाई लेनी है, तो हमारी जो बाजू की लंबाई है वो दस इंच है यहाँ पे, तो हमें एक इंच ज़्यादा लेना है तो ग्यारह इंच पे निशान लगा लेंगे। अब हम यहाँ पे लगाएंगे तीन इंच पे निशान। इसको देखिए हमें ऊपर की साइड इस तरीके से लेके जाना है और अच्छे से हमें गोलाई में Cutting करनी है। अब देखिए यहाँ पे हमारी जो मोरी है वो दस इंच है, तो ये हमारा फिटिंग का हो जाएगा। डेढ़ इंच हम यहाँ पे ज़्यादा लेंगे। ये हो गई हमारी बाजू। अब मैं आपको इसकी Stitching बताती हूँ। अब सबसे पहले देखिए हम यहाँ पे प्लेट डालेंगे, तो यहाँ पे जो हमारी ये प्लेट है इसकी जो चौड़ाई लेंगे वो आधा इंच लेंगे और यहाँ पे हमें पफ के लिए एक इंच लेना और यहाँ पे आधा इंच और यहाँ पे भी। तो इसको हम एकदम शेप में उतारना हमें कम करते हुए।
अब आधा इंच यहाँ पे। अब देखिए हमारी ये चारों प्लेटें डल गई हैं। अब इसके बाद देखिए हमें नीचे का तीरा जोड़ना है इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए हमारा तीरा भी लग गया। अब इसी तरीके से हम अपना दूसरा पल्ला तैयार करेंगे। और देखिए यहाँ पे कितना अच्छा पफ बना है। अब देखिए यहाँ पे दोनों पल्ला तैयार है। अब हम इसमें हुक वाली और काज वाली पट्टी लगाएंगे। तो यहाँ पे हमने ये पट्टी की चौड़ाई ली है वो डेढ़ इंच ली है, तो इसको अंदर की साइड दबा देंगे। और यहाँ पे पट्टी की चौड़ाई है वो तीन इंच है। अब देखिए यहाँ पे हमने पट्टी इस तरीके से जोड़ी है। देखिए यहाँ पे हम ऐसे करके अच्छे से पट्टी को रख के इस तरीके से मिलाएंगे और अब इसमें पीछे का पल्ला जोड़ेंगे। तो यहाँ पे हम एक इंच की चौड़ाई लेंगे, एक इंच लेना है हमें।
अब एक पट्टी को लेना है और इसके अंदर हम पट्टी को दबाएंगे। अब यहाँ पे हमने पट्टी को अंदर की साइड दबा दिया है। अब हम इसमें आगे के पल्ला जोड़ेंगे। अब जैसे हमारी चेस्ट तैंतीस इंच है तो यहाँ पे जो हमारा निशान लगा हुआ है यहाँ पे हमें सिलाई लगानी है। तो इसमें अब हम बाजू लगाएंगे। अब बाजू लगाने के बाद अब हम इसमें फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे निशान लगा हुआ है, इसी के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। अब जैसे हमारी जो पहली वाली मोरी है उसको हमें ऐसे नापना है और यहाँ पे फिटिंग का निशान लगा लेंगे। अब हमारी जो भी कमर है उसको नापेंगे।
और यहाँ पे हम इसको अंदर की साइड दबा के इस तरीके से तुरपाई करेंगे। और अब हमें गले में पाइपिंग लगानी है। तो अगर आप पे पाइपिंग लगाना नहीं आता है तो आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। मैंने बहुत ही आसान और सरल तरीके से पाइपिंग लगाना बताया है। तो यहाँ पे हमारा ये ब्लाउज बनके तैयार है। अब देखिए यहाँ पे हमारा ये ब्लाउज बनके तैयार है। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। कुछ पूछना या सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।